Hello friends, welcome back to my channel cook with pihu में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सर्दियों की खास और स्पेशल मिठाई गाजर की बर्फी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसे बनाने के लिए हमें बहुत ज़्यादा समय और इंग्रेडिएंट की ज़रूरत नहीं पड़ती। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं।
सबसे पहले ले लेंगे एक बोल और बोल में डाल देंगे कद्दूकस किया हुआ गाजर, क्योंकि गाजर की मिठाई बनाने के लिए हमें कद्दूकस किया हुआ गाजर चाहिए। तो मैं चार कटोरी गाजर का यूज़ कर रही हूँ। चार कटोरी गाजर के हिसाब से हमें चाहिए दो कटोरी शक्कर। तो मैंने यहाँ पर दो कटोरी शक्कर ले ली है और इसी के हिसाब से हमें चाहिए आधा कटोरी मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर की क्वांटिटी आप चाहे तो एक कटोरी भी ले सकते हैं। कढ़ाई में मैंने ले लिया है दो टेबल स्पून घी। सबसे पहले चेक करेंगे कि घी हमारा गर्म है कि नहीं। जब घी अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे कद्दूकस किया हुआ गाजर, जो कि हमने लिया था चार कटोरी। गाजर को हमें घी के साथ मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरह से भूंज लेना है, जब तक उसमें से अच्छे से खुशबू ना आ जाए। और जब ये अच्छे से भून जाएगा तब इस स्टेज पर हम इसमें डाल देंगे शक्कर, जो हमने यूज़ किए थे दो कटोरी। शक्कर की क्वांटिटी आप चाहे तो कम और ज़्यादा बढ़ा सकते हो, डिपेंड करता है आप कितना मीठा खाना पसंद करते हो। और इसी के साथ इसमें डाल देंगे आधा कटोरी डेयरी वाइटनर यानी कि मिल्क पाउडर। इन सभी को आपस में मिक्स कर लेंगे। इस स्टेज पर गैस का फ्लेम हमें बिल्कुल लोएस्ट टू मीडियम ही रखना है और इसमें हमें पानी, दूध या फिर और घी वगैरह ऐड करने की आवश्यकता नहीं है। जैसे जैसे शक्कर मेल्ट होते जाएंगी इस स्टेज पर गाजर को पानी छूटते जाएगा। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, साइड से पानी आ चुका है। हमें इसी पानी को हटाना है, यानी कि अच्छी तरह से गाजर को पका लेना है शक्कर के साथ। तो आप गैस का फ्लेम अगर हाई करना चाहते हो तो हाई कर सकते हैं, बस एक ही प्रोसेस हमें करनी है कि इसे लगातार चलाते रहना है। तो इसकी क्वांटिटी आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, गाजर की क्वांटिटी यहाँ पे कम हो चुकी है और ये काफ़ी गाढ़ा हो गया है। तो इसमें मैंने ड्राई फ्रूट्स डाल दिए और इसे हमें ठंडा होने के लिए एक बर्तन में निकाल लेना है। एक बर्तन में निकालने के बाद इसमें डाल देंगे इलायची पाउडर हाफ टेबल स्पून और इसी के साथ इसे मिक्स कर लेंगे। जब आप गाजर पकाते हो तभी भी इलायची पाउडर का यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं अभी कर रही हूँ। इसे मिक्स करने के बाद हम एक केक टिन में इसे ट्रांसफ़र कर देंगे। सबसे पहले एक पेपर ले लेंगे। पेपर को मैंने घी लगाकर ग्रीस कर लिया है। पेपर को इस टिन में डाल देंगे और इस गाजर को इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे और अब इसे इवनली फैला देना है। इसको एक स्क्वायर शेप देना है।
कुछ ड्राई फ्रूट्स हमने गाजर पकाते समय भी डाले थे। अब कुछ ड्राई फ्रूट्स हम इसके ऊपर गार्निश करेंगे, कुछ कटे हुए काजू, बादाम और पिस्ता। आप इसमें किशमिश भी डाल सकते हो, केसर भी डाल सकते हो, जो भी ड्राई फ्रूट्स आपके पास अवेलेबल है आप उसका यूज़ कर सकते हो। तो मैंने इस तरह से ड्राई फ्रूट्स इसके ऊपर गार्निश कर दिए हैं और इसके ऊपर अब इस तरह से काजू को डेकोरेट करेंगे। आप चाहे तो बादाम को भी इसके ऊपर डेकोरेट कर सकते हो। और अब इस बची हुई प्लास्टिक को उसके ऊपर कवर कर लेंगे और इसे फ्रिज में रख देंगे पाँच घंटे के लिए। पाँच घंटे हो चुके हैं फ्रेंड्स, मैंने इस टीन को फ्रिज में से निकाल लिया है। सबसे पहले इस प्लास्टिक को हटा देंगे और इस प्लास्टिक के साथ इस गाजर को हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये बहुत ही बढ़िया सेट हो चुका है, आप देख सकते हो कितना मज़ेदार लग रहा है देख के ही। तो बस अब इसे ठंडा है, हम इसे कट कर लेंगे। ये आसानी से कट हो जाएगा, बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। चाहे तो आप चाकू को थोड़ा सा घी या फिर बटर लगाकर ग्रीस करके इसे कट कर सकते हो, आसानी से कट हो जाता है। तो मैं इसे छोटे-छोटे मिठाई की शेप में कट कर रही हूँ। आप चाहे तो छोटा बड़ा जो शेप देना चाहते हो दे सकते हो, चाहे तो आप इसे कुकी कटर से भी आप अपनी चॉइस के अनुसार कट कर सकते हो, जैसे सर्कल शेप, हार्ट शेप होता है ना वैसे। तो ये आसानी से कट हो गया फ्रेंड्स। तो बस अब मैं एक मिठाई आपको प्लेट में निकाल कर दिखा देती हूँ। बहुत ही मज़े की दिख रही है, देख के ही मुंह में पानी आता, इतनी मज़े की है और खाने में बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस। तो देख रहे हो फ्रेंड्स, मैंने सभी मिठाई को एक प्लेट में निकाल कर रख दिया है, बहुत ही मज़ेदार। तो फ्रेंड्स, आज की मेरी रेसिपी आपको कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताना और इस रेसिपी को ना आप ज़रूर ट्राई करना क्योंकि बहुत ही बढ़िया लगती है। तो बस मिलते हैं नए रेसिपी के साथ, तब तक बाय बाय।